हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel RACHNA STUDY POINT पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं हिंदी साहित्य के 25 महत्वपूर्ण प्रश्नों को, जो कि आपकी आगामी परीक्षा पटवारी के लिए हेल्पफुल और इम्पोर्टेंट रहेंगे। तो दोस्तों बने रहिए वीडियो के अंत तक। तो शुरू करते हैं। आपका आज का पहला प्रश्न है, हिंदी साहित्य के आरंभिक काल को आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने क्या कहा है? दोस्तों हिंदी साहित्य के आरंभिक काल को आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कहा है वीरगाथा काल। और दोस्तों ऑप्शन नंबर ए की बात करें तो आदिकाल कहा है इसे आपका हजारी प्रसाद द्विवेदी के द्वारा। ऑप्शन नंबर बी है चारण काल, तो चारण काल कहा गया है दोस्तों रामकुमार वर्मा के द्वारा। और चौथा ऑप्शन है आपका सिद्ध सामंत काल, सिद्ध सामंत काल नाम दिया गया है दोस्तों राहुल सांकृत्यायन के द्वारा। तो चारों आपने बिल्कुल याद रखने हैं। दूसरा प्रश्न है, पृथ्वीराज रासो के रचनाकार हैं। दोस्तों पृथ्वीराज रासो हिंदी साहित्य का प्रथम महाकाव्य है और इसके रचनाकार हैं आपके चंद बरदाई। ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा। तीसरा प्रश्न है, कबीरदास की भाषा थी। कबीरदास की भाषा थी दोस्तों सदुक कड़ी। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चौथा प्रश्न है, शिवा बावनी के रचनाकार हैं। दोस्तों शिवा बावनी के रचनाकार हैं कवि भूषण। ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा। पांचवा प्रश्न है, तितली किसकी रचना है? दोस्तों तितली रचना है आपकी जयशंकर प्रसाद की। जयशंकर प्रसाद की अन्य रचनाओं की बात करें तो वो है आपकी कामायनी, झरना और आंसू। दोस्तों ये तीनों रचनाएं आपकी परीक्षाओं में पूछी गई हैं और हो सकता है आगे भी आपको पूछा जाए, तो ये तीनों आपने याद रखनी है। चारों तितली भी है तो चारों आपने बिल्कुल याद रखनी है। छठा प्रश्न है, अतीत के चलचित्र के रचयिता हैं। दोस्तों अतीत के चलचित्र के रचयिता हैं महादेवी वर्मा। और महादेवी वर्मा की अन्य रचनाओं की बात करें तो वो है आपकी दीप शिखा, यामा और नीरजा। नीरजा, निहार, रश्मि, ये सारी इनकी प्रमुख प्रमुख रचनाएं हैं। ठीक है। सातवां प्रश्न है, चिंतामणि के रचयिता हैं। दोस्तों चिंतामणि के रचयिता हैं रामचंद्र शुक्ल। तो ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा। आठवां प्रश्न है, आंचलिक रचनाएं किससे संबंधित होती हैं? दोस्तों आंचलिक रचनाएं संबंधित होती है आपकी क्षेत्र विशेष से। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नौवां प्रश्न है, पुष्प की अभिलाषा किसकी रचना है? पुष्प की अभिलाषा रचना है दोस्तों माखनलाल चतुर्वेदी की। एक भारतीय आत्मा भी इन्हें कहा जाता है। और इनकी जो अन्य रचनाएं हैं प्रमुख वो है आपकी हिम तरंगिणी, जो कि आपकी परीक्षा में पूछी जाती है।
दसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी रचना कबीरदास की नहीं है? दोस्तों कबीरदास की नहीं है तो जो आपकी प्रेम वाटिका है ये दोस्तों आपकी रसखान की रचना है, तो इसका राइट आंसर यही हो जाएगा। बाकी बीजक, रमैनी और साखी ये तीनों रचनाएं आपकी कबीरदास की हैं। ग्यारहवां प्रश्न है, गोरखवाणी किसकी रचना है? दोस्तों गोरखवाणी रचना है पीताम्बर दत्त बर्थवाल की। दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आ रही है और हमारे क्वेश्चन आपको अगर पसंद आ रहे हैं तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक यशवंत सिंह कटोच की नहीं है? दोस्तों जो उत्तराखंड का यात्रा दर्शन है ये पुस्तक आपकी लिखी गई है शिव प्रसाद डबराल के द्वारा, तो इसका राइट आंसर यही हो जाएगा। बाकी ऑप्शंस की बात करें तो उत्तराखंड का नवीन इतिहास, मध्य हिमालय का पुरातत्व और मध्य हिमालय की कला पुस्तक, ये तीनों पुस्तक आपकी यशवंत सिंह कटोच के द्वारा लिखी गई हैं। और दोस्तों ये प्रश्न आपका यूके ट्रिपल एस सी के द्वारा पूछा गया है, ठीक है, ये भी आपने बिल्कुल नोट करना है। तेरहवां प्रश्न है, आकाश कितना अनंत के रचनाकार हैं? दोस्तों आकाश कितना अनंत के रचनाकार हैं शैलेश मटियानी, जिन्हें कि उत्तराखंड का आंचलिक कथाकार भी कहा जाता है। चौदहवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी रचना जयशंकर प्रसाद की नहीं है? दोस्तों नहीं पूछा गया है तो जो कला और बूढ़ा चांद है ये रचना आपकी सुमित्रा नंदन पंत की रचना है। और जो बाकी ऑप्शन बच गए आपके चित्रधारा, तितली और आपका आजाद शत्रु, ये सभी रचनाएं दोस्तों आपकी जयशंकर प्रसाद की हैं, ठीक है। पंद्रहवां प्रश्न है, प्रसिद्ध सदेई रचना किस लेखक की कीर्ति है? दोस्तों यह प्रश्न भी आपका प्रीवियस पेपर में पूछा गया प्रश्न है, तो आप इसको भी नोट कर लीजिएगा। सदेई रचना है दोस्तों तारादत्त गैरोला की। ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा। सोलहवां प्रश्न है, ब्रजभाषा का विकास किससे हुआ है? दोस्तों ब्रजभाषा का विकास हुआ है शौरसेनी से। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, राजभाषा का सही अर्थ है। दोस्तों राजभाषा जो होती है वो होती है आपकी सरकारी कार्यालयों में प्रयुक्त होने वाली भाषा, और जो हमारी हिंदी है वो हमारी राजभाषा ही है, ठीक है। अठारहवां प्रश्न है, यथा समय में कौन सा समास है? दोस्तों यथा समय में समास है आपका अव्ययी भाव समास। और अव्ययी भाव समास को पहचानने की ट्रिक है दोस्तों कि प्रत्येक उपसर्ग वाला शब्द, जहाँ कहीं आपका उपसर्ग लग जाए वह शब्द आपका अव्ययी भाव समास हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रचना की दृष्टि से शब्दों के कितने भेद हैं? दोस्तों रचना की दृष्टि से शब्दों के भेद होते हैं तीन, और वे कौन-कौन से होते हैं? तो पहला हो गया आपका रूट शब्द, दूसरा हो गया योग रूट शब्द, और तीसरा होता है दोस्तों यौगिक शब्द, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सदैव में प्रयुक्त संधि का नाम है। दोस्तों सदैव में जो संधि है वो है आपकी स्वर संधि, और स्वर संधि के अंतर्गत भी देखें तो अंदर देखें तो स्वर संधि में हो जाएगी आपकी वृद्धि संधि। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिग्गज का सही संधि विच्छेद क्या है? दोस्तों दिग्गज का सही संधि विच्छेद होगा दिग् धन गज। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। और इसमें जो संधि की बात करें तो इसमें संधि है दोस्तों व्यंजन संधि, और व्यंजन संधि को पहचानने की ट्रिक है दोस्तों, प्रत्येक जिसमें अगर आपका हलंत लग जाएगा तो वो शब्द आपका व्यंजन संधि हो जाएगा। मतलब संधि विच्छेद करने के बाद अगर शब्द में आपका हलंत लग रहा है तो उसमें आपकी व्यंजन संधि हो जाएगी। ठीक है, और अगर विसर्ग लगे तो विसर्ग संधि। तेईसवां प्रश्न है, उत्तराखंड का आंचलिक कथाकार किसे माना जाता है? दोस्तों उत्तराखंड का आंचलिक कथाकार शैलेश मटियानी को माना जाता है। आकाश कितना अनंत है यह भी इन्हीं की रचना है। ठीक है। चौबीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कृषक संस्कृति का महाकाव्य किसे कहा जाता है? दोस्तों जो गोदान है उसे कृषक संस्कृति का महाकाव्य कहा जाता है, और जो गोदान है इसके जो रचयिता हैं वो है आपके प्रेमचंद। ठीक है। पच्चीसवां प्रश्न है दोस्तों, और आज का आखिरी प्रश्न है, प्रेमचंद के फटे जूते किसकी रचना है? प्रेमचंद के फटे जूते रचना है दोस्तों हरिशंकर परसाई की। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों ये थी आपकी आज की इंपॉर्टेंट वीडियो। आज की इस वीडियो में हमने आपके 25 हिंदी साहित्य और उत्तराखंड साहित्य के महत्वपूर्ण प्रश्नों को डिस्कस किया, जो कि आपकी आगामी परीक्षा के लिए हेल्पफुल और इम्पोर्टेंट तो रहने ही वाले हैं। तो दोस्तों अगर वीडियो आपको थोड़ी सी भी पसंद आई तो वीडियो को एक लाइक कर देना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Okay, thank you.